हेलो स्टूडेंट्स, welcome back बच्चों। देखिए, हम लोग पढ़ रहे हैं DIRECTOR CHAPTER और इसकी कुछ क्लासेस ऑलरेडी हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। अभी तक हम लोगों ने जितने भी टॉपिक्स पढ़े हैं उससे रिलेटेड प्रीवियस ईयर में जितने भी क्वेश्चंस आए हैं वो ऑन द स्पॉट हम लोगों ने सॉल्व किए। अब हम चलते हैं प्यारे बच्चों हमारे नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है सेक्शन 162। मैंने आप लोगों से एक क्वेश्चन पूछा था, ये टॉपिक मैंने आप लोगों को सेकंड नंबर की क्लास में इनडायरेक्टली पढ़ाया हुआ है। अभी हम इसे डायरेक्टली फुल फ्लेज्ड मैनर में देख लेते हैं। देखिए, ये है एक कंपनी जिसका नाम है आलतू फालतू कंपनी लिमिटेड। आलतू फालतू कंपनी है ये, और तीन लोग हैं। एक है अरबाज खान, एक है सलमान खान और एक है सोहेल खान। ये तीन लोग हैं। ये कंपनी एक मीटिंग कर रही है, जिस मीटिंग के अंदर इन तीनों लोगों को एज DIRECTOR अपॉइंट किया जाएगा। एक आलतू फालतू जो कंपनी है वो एक मीटिंग कर रही है, जनरल मीटिंग, और उस मीटिंग के अंदर इन तीनों लोगों को एज DIRECTOR, DIRECTOR की पोजीशन पे कंपनी के अंदर अपॉइंट किया जाना है। अब इन तीनों ने पूछा कंपनी से कि क्या ऐसा हो सकता है कि आप मीटिंग के अंदर जब हमें अपॉइंट करेंगे तो सिर्फ एक रेजोल्यूशन पास कीजिए, ओनली वन रेजोल्यूशन, और उससे हम तीनों को DIRECTOR की पोजीशन पे अपॉइंट कर दीजिए। क्या ऐसा पॉसिबल है? क्या ऐसा पॉसिबल है? ये पूछा इन्होंने। कंपनी बोली कि सुनो, वैसे तो जब भी कोई पर्सन, चाहे से अरबाज खान, सोहेल खान, सलमान, कोई भी पर्सन कंपनी के अंदर एज DIRECTOR अपॉइंट होता है, जब भी कभी भी कोई भी पर्सन कंपनी के अंदर DIRECTOR की पोजीशन पे अपॉइंट होता है, तो फिर उस केस में हर पर्सन के APPOINTMENT के लिए सेपरेट रेजोल्यूशन पास होना कंपलसरी है। सेपरेट रेजोल्यूशन पास होना कंपलसरी है। अरे ये मेरी बात यहां तक समझ में? तो जब भी कोई पर्सन एज DIRECTOR अपॉइंट होगा, जरूरी है कि उसके लिए सेपरेटली रेजोल्यूशन पास होगा। एक रेजोल्यूशन से एक से ज्यादा डायरेक्टर्स को अपॉइंट नहीं किया जा सकता। कंपनी लॉ मना करता है, प्रोहिबिट करता है, कंपनीज एक्ट क्लियरली बोलता है अगर कोई भी कंपनी, कोई भी कंपनी किसी भी पर्सन को DIRECTOR की पोजीशन पे अपॉइंट करने वाली है तो हर पर्सन के APPOINTMENT के लिए एक सेपरेट रेजोल्यूशन पास होगा। एक रेजोल्यूशन से एक से ज्यादा बंदे अपॉइंट नहीं हो सकते, लेकिन हो सकते हैं।
लेकिन हो सकते हैं। कब हो सकते हैं? अगर इस कंपनी ने इससे पहले जो मीटिंग करी थी उस मीटिंग के अंदर एक प्रपोजल रखा था लोगों के सामने, पहले वाली मीटिंग में प्रपोजल रखा था। क्या प्रपोजल था? कि जो नेक्स्ट मीटिंग होगी उसमें एक रिजोल्यूशन से एक से ज्यादा DIRECTOR अपॉइंट करना चाहती है ये कंपनी। ऐसा प्रपोजल कंपनी ने अपनी प्रीवियस मीटिंग में लोगों के सामने रखा और 100% वोट फेवर में आई। 100% वोट जब फेवर में आती है तो उसे यूनैनिमस रिजोल्यूशन बोला जाता है। यूनैनिमस, एक सिंगल वोट अगेंस्ट में नहीं आई, तब ये कंपनी आज इस मीटिंग में एक रिजोल्यूशन से एक से ज्यादा DIRECTOR अपॉइंट कर सकती है, अदरवाइज नहीं। अगर आपसे कोई ये पूछे कि क्या एक सिंगल रिजोल्यूशन से एक से ज्यादा DIRECTOR अपॉइंट किए जा सकते हैं, आप बोलोगे बिल्कुल भी नहीं किए जा सकते। एक सिंगल रिजोल्यूशन से एक ही DIRECTOR अपॉइंट किया जाएगा। लेकिन हाँ, एक सिंगल रिजोल्यूशन से एक से ज्यादा DIRECTOR अपॉइंट किए जा सकते हैं अगर उस मीटिंग से पहले जो मीटिंग हुई थी, प्रीवियस मीटिंग, उस मीटिंग के अंदर कंपनी ने लोगों के सामने प्रपोजल रखा था कि मैं आगे आने वाली मीटिंग में एक रिजोल्यूशन से एक से ज्यादा DIRECTOR अपॉइंट करूँ और 100% वोट फेवर में। सर अगर 99% वोट फेवर में आती प्रीवियस मीटिंग में, 1% वोट अगेंस्ट में आती तो नहीं कर पाते। यूनैनिमस रिजोल्यूशन 100% वोट फेवर में आना कंपलसरी है। स्टूडेंट बोलता है सर बड़ा सिंपल है, मेरे को समझ में आ गया सेक्शन 162, लेकिन, लेकिन मैंने सुना है सर कि ऐसी गवर्नमेंट कंपनी जिसकी पूरी की पूरी paid up share capital, entire 100% paid up share capital, मतलब ऐसी कोई कंपनी जिसकी 100% शेयर कैपिटल गवर्नमेंट ने होल्ड करी है, 100%, उस कंपनी के ऊपर एंड उसकी अगर कोई सब्सिडरी है तो उस कंपनी के ऊपर, और उसके अलावा प्राइवेट कंपनी, इन तीनों के ऊपर ये वाली रेस्ट्रिक्शन नहीं लगती, उनको एग्जम्पशन मिल जाता है। ये जो रेस्ट्रिक्शन है ये सिर्फ पब्लिक कंपनी पर अप्लाई होती है, हमने ऐसा पढ़ा है, सही पढ़ा है। इसमें वो कंपनी जिसकी 100% शेयर कैपिटल गवर्नमेंट ने होल्ड करी है या उसकी कोई सब्सिडरी या प्राइवेट कंपनी, उनको एग्जम्पशन रहती है इनसे।
एग्जम्पशन कम मिलती है, ये मैं इस चैप्टर में बहुत बार बता चुका हूँ। जब उस कंपनी ने ना तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स फाइल करने में कोई डिफॉल्ट करी है, ना ही अपनी एनुअल रिटर्न फाइल करने में कोई डिफॉल्ट करी है। स्टूडेंट बोलता है यहाँ तक मेरे को मस्त समझ में आता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, एकदम क्लियर है, हंड्रेड परसेंट क्लियर है। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पे। नेक्स्ट टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है। वैसे जो नेक्स्ट टॉपिक अब मैं पढ़ाने वाला हूं ना, सेक्शन 163, वो बहुत लेंथी टॉपिक है और एक्चुअल में प्रैक्टिकल टॉपिक है ये। इसको ना लाइव समझना चाहिए आपको, बहुत बड़ा एग्जाम्पल होता है इसका। ये अकेला दो क्लास खा जाएगा, कम से कम दो से ढाई घंटे का टॉपिक है ये अकेला। पर आप लोगों के कोर्स में इतना दिया ही नहीं है, कुछ चंद लाइनें दी हुई हैं बहुत छोटी सी, उनको समझना है, मेन क्रक्स समझना है आपको इस टॉपिक का। हम तो ये टॉपिक ज्यादा से ज्यादा बीस एक मिनट में खत्म कर देंगे, पंद्रह बीस मिनट में। वैसे ये दो से ढाई घंटे का होता है ये टॉपिक। चलिए अब देखिएगा सेक्शन 163, इसको मैं डायरेक्टली एग्जांपल से समझाऊंगा तो ही मजा आएगा। एक कंपनी है प्यारे बच्चों, एक कंपनी है और उस कंपनी के अंदर माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स हैं जिन्होंने कम शेयर्स होल्ड किए हुए, कम अमाउंट के शेयर्स होल्ड किए हुए, थर्टी परसेंट, और मेजॉरिटी शेयर होल्डर्स हैं सेवेंटी परसेंट। क्लियर है ये चीज यहां तक? ऐसा है प्यारे बच्चों। अब हुआ क्या, बड़े ध्यान से देखिएगा, हुआ क्या, इस कंपनी के अंदर बात आई, इस कंपनी के अंदर बात आई कि चमेली, चमेली जी को कंपनी में डायरेक्टर की पोजीशन पे अपॉइंट किया जाए कि नहीं किया जाए, इसके ऊपर वोटिंग करानी है। माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स नहीं चाहते कि चमेली जी कंपनी में डायरेक्टर बन के आए क्योंकि उनको शीला पसंद है। माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स चाहते हैं कि शीला मैडम कंपनी में डायरेक्टर बने। वोटिंग हुई तो माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स ने अगेंस्ट में वोट दिया।
बट मेजॉरिटी शेयर होल्डर्स ने फेवर में वोट दिया, तो फेवर में कितने वोट आए? 70%। अगेंस्ट में कितने वोट आए? 30%। मेरे को बताओ रिजोल्यूशन पास होगा कि नहीं होगा? सर होगा, अपॉइंटमेंट हो जाएगा। अपॉइंटमेंट तो हो गया, लेकिन जो माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स हैं उनको लगा कि यार मजा नहीं आया। मजा क्यों नहीं आया? माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स बोले यार इसलिए मजा नहीं आया क्योंकि हमने तो अगेंस्ट में वोट दिया था, हमारी वोट का कोई महत्व ही नहीं रह गया, इंपॉर्टेंस ही नहीं रह गई, क्योंकि जितना फेवर में वोट चाहिए था उतना और उससे ज्यादा तो मेजोरिटी वालों ने दे दिया। तो इस चमेली जी जो DIRECTOR की पोजीशन पे अपॉइंट हुई है, इनके अपॉइंटमेंट में हमारा कोई रोल है ही नहीं। ऐसा सिर्फ DIRECTOR के अपॉइंटमेंट में नहीं, कंपनी के अंदर बहुत सारे मैटर्स के ऊपर जब वोटिंग होती है तब ऐसा होता है। और माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स को लगता है कि यार हम तो बस छोटे से शेयर्स होल्ड कर रखे हैं, बाकी हम कोई डिसीजन मेकिंग के अंदर इन्वॉल्व नहीं होते, क्योंकि हम जब भी कुछ बोलते हैं मेजॉरिटी शेयर होल्डर्स उसके खिलाफ बोलते हैं और वो मैटर ही खत्म हो जाता है, तो इतना कुछ मजा है नहीं। कंपनी को ये बात पता लगी, तो कंपनीज एक्ट के अंदर एक नया कॉन्सेप्ट आया, नया कॉन्सेप्ट आया, उसको बोलते हैं proportional representation for APPOINTMENT OF DIRECTOR। Proportional representation, sir इसका मतलब क्या है? आपको आता है यार, आता है दोस्त। प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन एक ऐसा मेथड जिसके अंदर मेजॉरिटी शेयर होल्डर्स और माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स दोनों की बातें सुनी जाएँगी और DIRECTOR के अपॉइंटमेंट में दोनों का कंट्रीब्यूशन होगा। इस तरह का एक मेथड लाया गया, उसको बोला जाता है proportional representation to appoint director। यहां तक की बात क्लियर है? अब क्वेश्चन ये आता है कि सर ये मेथड क्या बोलता है? पहले आप ये समझ लीजिए ये मेथड आखिर क्या बोलता है। सपोज कीजिए, मैं बहुत ही बेसिक समझाऊँगा, डीप में नहीं जाऊँगा, डीप में जाने के लिए फिर बहुत लंबा चौड़ा काम समझाना पड़ेगा, आपके कोर्स में है नहीं वो चीज। सपोज कीजिए एक कंपनी है, सपोज कीजिए एक कंपनी के अंदर 4 वैकेंसी है DIRECTOR की पोजीशन पे। सपोज कीजिए कि 6 लोग हैं जिन्होंने अप्लाई किया है कंपनी में DIRECTOR बनने का।
क्लियर है? यहां पर बैठे हैं मेजॉरिटी शेयर होल्डर्स, यहां बैठे हैं माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स, कोई फर्क नहीं पड़ रहा है मेजर, ये एक्चुअल में सब बराबर ही हैं इस वक्त। ये लोग कि-, अच्छा, यहां तक मेरी बात समझ में आ रही है? अब होगा क्या कि हर कोई बंदा ना वोट देगा प्रेफरेंस में। प्रेफरेंस का मतलब टोटल कितने वैकेंसी फिल करनी है, चार। कितने लोगों ने अप्लाई किया, छह लोगों ने, ए ने, बी ने, सी, डी, ई, एफ, इन छह लोगों ने अप्लाई किया। अब एक बंदा बोलता है कि मेरा फर्स्ट प्रेफरेंस है कि ए को अपॉइंट किया जाए, मेरी सेकंड प्रेफरेंस है बी को अपॉइंट किया जाए, ऐसे करके ऐसे करके हर किसी ने अपनी प्रेफरेंस वाइज वोट दी और चार ही लोगों को वोट देनी है इन छह में से। सपोज करो ए के फेवर में जो फर्स्ट प्रेफरेंस पर आई वो आई तीस वोट, बी के फेवर में जो आई वो आई पचास वोट, सी के फेवर में आई फोर्टी फाइव वोट्स, डी के फेवर में ई, ऐसे करके। आ रही है मेरी बात समझ में? अब होगा क्या, मान के चलो कि सबसे ज्यादा बी के फेवर में आई तो बी जो है वो अपॉइंट हो गया, तो एक डायरेक्टर की वैकेंसी तो हो गई फिल। अब कितने बचे, तीन बचे। उसी तरीके से देखा जाएगा सेकंड कौन है, थर्ड। अब एक चीज देखिएगा, यहां पर जो फर्स्ट प्रेफरेंस बी के अपॉइंटमेंट में गई है, हो सकता है वो मेजोरिटी की भी है, माइनॉरिटी की, सबने मिलजुल के वोट दिए। और जब एक बार बी अपॉइंट हो गया ना, मान के चलो बी को अपॉइंट होने के लिए सिर्फ चालीस वोट फेवर में चाहिए थी, चाहिए थी सिर्फ फोर्टी वोट्स, मिल गई पचास, तो चालीस वोट के तहत तो बी को अपॉइंट कर दिया जाएगा, बाकी की जो दस है ना वो इनमें बट जाएंगी, औरों में बट जाएंगी उनकी प्रेफरेंस के हिसाब से। आ रही मेरी बात समझ में? तो आप देखिए इस मेथड के अंदर माइनॉरिटी शेयर होल्डर ने भी वोट दी और वो भी काउंट हुई है, इसलिए यह मेथड लाया गया प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन का। इस मेथड, इस, इस कॉन्सेप्ट के अंदर ना दो मेथड्स होते हैं, मतलब डायरेक्टर को अपॉइंट। एक होता है single transferable vote, single transferable vote. Single transferable vote का मतलब क्या होता है, मैंने बोला ना बी के जैसे एक आदमी है, कोई एक शेयर होल्डर है, उसे पता है चार वैकेंसी है, तो वो चार लोगों को वोट देगा, तो अपनी एक वोट, एक वोट, एक वोट, एक वोट, ऐसे चार लोगों को दे देगा। क्लियर ये चीज? अच्छा, दूसरा बी को अपॉइंट होने के लिए चालीस वोट चाहिए थी, पचास आ गई, तो चालीस के हिसाब से तो उसको अपॉइंट कर दिया, बाकी की दस जो है वो इनमें ट्रांसफर मार दी, सिंगल ट्रांसफरेबल वोट। एक होता है क्यूमुलेटिव वोटिंग। क्यूमुलेटिव वोटिंग के अंदर क्या होता है कि इकट्ठा किसी पर्सन को वोट दे दी जाती है, उसमें प्रेफरेंस नहीं होती, इकट्ठा बंदा बोलता है मेरे को तो ए पसंद है, बात खत्म, कोई बोलता है मेरे को तो ई पसंद है, बात क्यूमुलेटिव, उसकी वोट इकट्ठा हो जाती है। क्लियर ये चीज यहां तक? स्टूडेंट बोलता है सर मेरे को समझ में आ गया, मेरे को एक बात समझ में आ गई सर, एक बात समझ में आ गई।
कि नॉर्मली कंपनी के अंदर जब भी कोई पर्सन डायरेक्टर की पोजीशन पे अपॉइंट होता है, बहुत बार बल्कि ज्यादातर ऐसा होता है, हर बार तो जरूरी नहीं है, कभी कुछ भी हो सकता है, पर हाँ ज्यादातर ऐसा होता है कि जो मेजोरिटी शेयर होल्डर्स चाहते हैं वही होता है, माइनॉरिटी का तो वोट काउंट भी नहीं होता। इसीलिए एक दूसरा मेथड लाया गया जिसे प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन बोलते हैं। ये मेथड कंपनी के ऑप्शन पे डिपेंड करता है, कंपनी इसको चूज करे कि नहीं करे। कंपनी अगर चाहे तो इस मेथड को यूज करके डायरेक्टर को अपॉइंट कर सकती है, कंपनी चाहे तो इस मेथड को यूज ना करे और जो पुराने मेथड्स हैं उनके थ्रू ही डायरेक्टर्स को अपॉइंट कर सकती है। अगर कोई भी कंपनी इस मेथड को यूज करना चाहती है तो जरूरी है उस कंपनी के आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन के अंदर ऑथराइजेशन लिखी हुई हो। जरूरी है कि उस कंपनी के एओए में लिखा हुआ हो क्लियरली कि वो कंपनी इस मेथड को अडॉप्ट करके अपने कंपनी के अंदर, अपने अंदर डायरेक्टर्स को अपॉइंट कर सकती है। कंपनी अगर चाहे तो ये मेथड अडॉप्ट करती है, नहीं तो नहीं। एओए में लिखा हुआ होना कंपलसरी। अगर कंपनी, अगर, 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 अगर कंपनी इस मेथड को अडॉप्ट करके डायरेक्टर्स को अपॉइंट कर रही है तो कंपनी में टोटल जितने डायरेक्टर है उसका कम से कम टू थर्ड इसी मेथड से होना अपॉइंट जरूरी है। सर एग्जांपल के तौर पे सपोज करो एक कंपनी है, उसके अंदर टोटल बारह डायरेक्टर है, वो कंपनी प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन के मेथड को अडॉप्ट करती है, तो ये जरूरी है कि बारह का टू थर्ड, बारह का टू थर्ड, आठ डायरेक्टर इसी मेथड से अपॉइंट हो, बाकी के चार को नॉर्मल मेथड से अपॉइंट कर लो। ये मेथड अडॉप्ट करना ऑप्शनेबल है, कंपनी चाहे ऑप्शनल है, ये चाहे तो कंपनी इसको अडॉप्ट करे मेथड को, चाहे तो ना करे, लेकिन अगर, लेकिन अगर करना चाहती है तो पहली बात एओए में ऑथराइज्ड होना चाहिए, दूसरा टोटल जितने डायरेक्टर हैं उसका कम से कम टू थर्ड इसी मेथड से अपॉइंट होगा। स्टूडेंट बोलता है समझ में आता है सर, मक्खन है बात, लेकिन सर, लेकिन यहां तक की बात तो सर मेरे को आपकी समझ में आती है, लेकिन सर, लेकिन इस मेथड के थ्रू जो डायरेक्टर अपॉइंट होता है वो कितने टाइम तक रहता है? वो तीन साल के लिए रहता है। इसीलिए अब मैं इस बात को दूसरी तरीके से बोल दूं, या तो मैं ऐसे बोल दूं कि इस मेथड के थ्रू जो पर्सन डायरेक्टर की पोजीशन पे अपॉइंट होता है वो तीन साल तक रहता है, या फिर मैं इस बात को ऐसे बोल दूं कि ये मेथड कंपनी तीन साल में एक बार यूज कर सकती है।
स्टूडेंट बोलता है सर अब मेरे को आपकी बात समझ में आ गई, अब मेरे को समझ में आ गई है सर ये बात, कम से कम टू थर्ड अपॉइंट होने जरूरी हैं। दो मेथड्स हैं वोट के, सिंगल ट्रांसफरेबल या क्यूमुलेटिव, कोई सा भी कंपनी अडॉप्ट कर सकती है, तीन साल में एक बार इसको अडॉप्ट कर सकती है। क्लियर ये चीज यहाँ तक। एओए में ऑथोराइज होना जरूरी। सर अगर सपोज करिए कि कोई पर्सन जो प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन मेथड के थ्रू DIRECTOR अपॉइंट किया गया उसकी कैजुअल वैकेंसी हो जाती है, तो हाँ बोर्ड मीटिंग में फिल कर लो उसकी कैजुअल वैकेंसी को, बाद में जनरल मीटिंग में अप्रूव करा लेना, पर बोर्ड मीटिंग में फिल कर लो कैजुअल वैकेंसी। स्टूडेंट बोलता है मेरे को यहाँ तक की कहानी पूरी तरीके से समझ में आ जाती है। सर क्या इस प्रोविजन के भी एक्सेप्शन है? वो ही एक्सेप्शन है यार, ऐसी कंपनी जिसकी हंड्रेड परसेंट शेयर कैपिटल गवर्नमेंट ने होल्ड करी है या उसकी सब्सिडरी, उनके ऊपर ये प्रोविजन अप्लाई नहीं होता। स्टूडेंट बोलता है सर मेरे को आपकी बात यहाँ तक पूरी तरीके से समझ में आ गई, अभी तक आपने मेरे को क्लास में सेक्शन 162 पढ़ाया, सेक्शन 162 बात करता है प्यारे बच्चों, अभी तक आपने सर मेरे को सेक्शन 162 पढ़ाया, सेक्शन 162 बात करता है कि एक रिजोल्यूशन से एक से ज्यादा DIRECTOR अपॉइंट हो सकते हैं कि नहीं। फिर आपने मेरे को सेक्शन 163 पढ़ाया, वो भी मेरे को समझ में आ गया। अब चलते हैं सर हम लोग आगे, अब चलते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर। नेक्स्ट टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है प्यारे बच्चों। नेक्स्ट टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है मेरे प्यारे बच्चों। नेक्स्ट टॉपिक है आपका सेक्शन 164। नेक्स्ट टॉपिक है आपका सेक्शन 164। बड़े ध्यान से देखिएगा। सेक्शन 164 बात करता है डिस्क्वालिफिकेशन ऑफ डायरेक्टर्स। हम पढ़ने वाले हैं कि वो कौन-कौन सी सिचुएशन है जिसके अंदर DIRECTOR का अपॉइंट होना डिस्क्वालीफाई हो जाता है, DIRECTOR अपॉइंट नहीं हो सकता। पढ़ते हैं एक बार। सबसे पहले आता है a person can not be appointed as director of a company in any of the following cases. कौन कौन सी है? अच्छा मेरे को एक बात बताओ, मेरे को एक बात बताओ, अगर कोई पर्सन, अगर कोई पर्सन इंसॉल्वेंट हो जाता है, दिवालिया हो जाता है, क्या वो DIRECTOR बनेगा? सर इंसॉल्वेंट होने का मतलब है कि आपके खर्चे आपकी कमाई से ज्यादा हैं, आपकी लाइबिलिटीज आपकी असेट्स से ज्यादा हैं। कोई पर्सन इंडिविजुअली अपने को मैनेज नहीं कर पा रहा है खुद को, वो इतना कैपेबल नहीं है कि वो अपनी कमाई खर्चों से ज्यादा रख सके, वो कंपनी को तो क्या ही संभालेगा सर, कंपनी को वैसे ही बर्बाद करके पटक देगा। तो अगर कोई पर्सन खुद, कोई पर्सन इंसॉल्वेंट है, चाहे से उसे कोर्ट के थ्रू एडजुडिकेशन मिल चुका, कोर्ट ने बोल दिया है कि तुम इंसॉल्वेंट हो, या फिर उसने एप्लीकेशन लगाई है कोर्ट के पास में, बोला है कि कोर्ट ऑर्डर दे दे कि ये इंसॉल्वेंट है। सर कोर्ट क्यों ऑर्डर देता है? इसलिए देता है, सपोज कीजिए आज मेरे ऊपर बहुत सारा लोन है, वो लोन वाले लोग मेरे पास में आते हैं और बोलते हैं हमारा पैसा वापस करो। मैंने उनसे बहुत बार बोला मेरे पास में पैसा नहीं है, मेरे पास नहीं है भैया, मेरे को माफ करो, मेरे को मार पीट लो, मेरे पास पैसा नहीं है। वो लोग ये मानने को तैयार ही नहीं है और वो लोग कुछ ना कुछ मेरे को परेशान करते रहते हैं। तो मैं चला गया कोर्ट के पास, अदालत के पास, और मैंने अदालत के पास जाकर बोला कि आप मेरी छानबीन करा लो, मेरे पास में पैसा बिल्कुल भी नहीं है, सच में नहीं है, और मैं किसी को उसका पैसा वापस नहीं कर पाऊंगा, मैं दिवालिया हो चुका हूं। कोर्ट ये बात जब अपने ऑर्डर में लिख कर दे देगी तो मैं वो लोगों को दिखा दूंगा और फिर लोग मुझे परेशान करना बंद कर देंगे, क्योंकि वो ये मान जाएंगे कि इसके पास कुछ नहीं है, उनका पैसा डूब चुका है। अब एक होता है कोर्ट ने अगर लिखकर दे दिया वो भी बंदा इंसॉल्वेंट है, और एक होता है कि बंदे ने एप्लीकेशन लगाई हुई है कोर्ट के पास में, वो भी इंसॉल्वेंट है, और दोनों ही सिचुएशंस में पर्सन डिस्क्वालीफाइड है, वो DIRECTOR नहीं बन सकता। स्टूडेंट बोलता है ठीक है, मेरे को ये समझ में आता है। दूसरा, अगर कोई पर्सन अनसाउंड माइंड है, अगर कोई पर्सन अनसाउंड, अनसाउंड माइंड का मतलब क्या है? अनसाउंड माइंड शब्द का मतलब है उसका माइंड साउंड नहीं कर रहा है। सर उसका माइंड साउंड नहीं कर रहा है, इसका मतलब क्या है? वो सोचने और समझने की स्थिति में नहीं है। एक बात बताइए, मैंने आपको चैप्टर की स्टार्टिंग में बताया था कंपनी के अंदर DIRECTOR अपॉइंट क्यों किया जाता है। कंपनी के अंदर DIRECTOR इसलिए अपॉइंट किया जाता है कि वैसे तो कंपनी आर्टिफिशियल पर्सन है, अपनी एग्जिस्टेंस लेकर रखती है, कंपनी अपने नाम से सभी काम कर सकती है, इसमें कोई डाउट नहीं है, कंपनी अपने नाम से सब काम कर सकती है। लेकिन एक्चुअली में प्रॉब्लम आ कहां रही है? एक्चुअली में प्रॉब्लम ये आ रही है कि जो कंपनी है ना, एक्चुअली में प्रॉब्लम ये आ रही है कि जो कंपनी है ना वो।
एक आर्टिफिशियल पर्सन है, वो चल नहीं सकती, सोच नहीं सकती, समझ नहीं सकती। इसीलिए हमको एक नेचुरल पर्सन की जरूरत है जो कि सोच सकता है, समझ सकता है और अपने कंपनी को डायरेक्शन दे सकता है, कंपनी को हेल्प कर सकता है कंपनी के ऑब्जेक्ट्स अचीव करवाने में। हम इसलिए अपॉइंट करते हैं किसी भी पर्सन को कंपनी के अंदर डायरेक्टर ताकि वो सोच सके, समझ सके और अपने दिमाग का इस्तेमाल करके कंपनी को उसके ऑब्जेक्ट्स अचीव करा सके जिसके लिए कंपनी बनी है। अगर कोई पर्सन अनसाउंड माइंड है, अनसाउंड माइंड का मतलब है वो पागल है, अनसाउंड माइंड का मतलब है वो कोमा में चला गया है, अनसाउंड माइंड का मतलब है कि उसने शराब पी हुई है और वो होश में नहीं है, या दिन भर शराब के नशे में ही रहता है, शराब या और किसी तरह के नशे में रहता है, मतलब उस वो सोच नहीं सकता, समझ नहीं सकता, अपनी सूझबूझ से परफेक्टली काम नहीं कर सकता, वो बंदा अनसाउंड माइंड है, वो डायरेक्टर नहीं बन सकता, कंपनी का बेड़ा गर्क करके पटक देगा। तो देखिए हम पढ़ने वाले हैं डिस्क्वालिफिकेशन, उसमें एक तो है कि कोई बंदा अनसाउंड माइंड है, दूसरा है अनडिस्चार्ज इंसॉल्वेंट, मतलब अभी दिवालिया है और चली रही है उसके ऊपर, अनडिस्चार्ज अभी तक पेमेंट नहीं किया उसने, कोर्ट ने उसको बोला हुआ है कि ये इंसॉल्वेंट, ये तो डिस्क्वालिफाइड होते ही होते हैं। इसके अलावा और कौन? अब बड़े ध्यान से सुनिएगा मेरी बात को। अगर कोई पर्सन, कोई भी पर्सन, अगर कोई भी पर्सन जेल में, अगर कोई भी पर्सन जेल में कन्विक्ट हो जाता है, जेल के अंदर चला जाता है किसी भी ऑफेंस में, किसी भी ऑफेंस में अगर कोई पर्सन किसी भी गुनाह में, किसी भी अपराध में, किसी भी ऑफेंस में जेल में कन्विक्ट किया गया है और अगर वो उस जेल के अंदर ही, और अगर वो पर्सन उस जेल के अंदर कम से कम छह महीने गुजार लेता है, तो जिस दिन वो जेल से बाहर आएगा उसके अगले पांच साल तक वो किसी भी कंपनी में डायरेक्टर नहीं बन सकता। आ रही है मेरी बात को समझ में? एक मिनट रुकिए।
आया यहाँ तक की बात समझ में? मैंने आपको क्या बोला, बड़ी सिंपल सी बात बोली, इसको मैं एग्जाम्पल से भी समझाऊँगा, है ना। मैं यही चेक कर रहा हूँ कि एग्जाम्पल मैंने सही बनाया है कि नहीं बनाया। मैंने आपको बोला कि अगर कोई भी पर्सन जेल के अंदर कन्विक्ट हो जाता है, अगर कोई भी पर्सन जेल के अंदर कन्विक्ट हो जाता है, किसी भी ऑफेंस में हो जाता है, इंक्लूडिंग मोरल टर्पिट्यूड, ह्यूमैनिटी, मानवता, मानवता के खिलाफ भी उसने कोई काम किया, बच्चे को मार दिया, डोमेस्टिक वायलेंस में वाइफ को मार दिया, किसी भी ऑफेंस में अगर कोई पर्सन जेल में कन्विक्ट हुआ और वहाँ कम से कम छह महीने रहा, छह महीने या उससे ज्यादा, not less than six months, कम से कम छह महीने या उससे ज्यादा वो जेल में रहा, तो जिस दिन वो जेल से बाहर आएगा उसके अगले पाँच साल तक वो किसी भी कंपनी में DIRECTOR नहीं बन पाएगा। एग्जाम्पल ये है हमारे बाबूराव, बाबूराव गणपतराव आप्टे। बाबूराव को जेल हो गई ट्वेंटी फोर्थ मई दो हज़ार पच्चीस को, चौबीस मई दो हज़ार पच्चीस को जेल हो गई और वो जेल से बाहर आए फिफ्टींथ सितंबर टू थाउजेंड सिक्सटी, ट्वेंटी सिक्स, मतलब छह महीने से ज्यादा के लिए वो जेल में रहे, छह महीने से ज्यादा के लिए वो जेल में रहे। तो इस वाली डेट से वो अगले पाँच साल तक किसी भी कंपनी में DIRECTOR नहीं बन सकते। अब हुआ क्या कि बाबूराव जो है वो पंद्रह सितंबर दो हज़ार छब्बीस को बाहर आ गए जेल से और वो चले गए एक मोहित एग्रो केयर कंपनी के अंदर, और उस मोहित एग्रो केयर कंपनी के पास में जाकर बोले, कब गए? सात सितंबर दो हज़ार अट्ठाईस को। जेल से तो दो हज़ार छब्बीस में बाहर आ गए थे, दो हज़ार अट्ठाईस को वो जेल में वो, अ, कंपनी के पास जाकर बोले कि मैं आपकी कंपनी में DIRECTOR बनना चाहता हूं। मोहित एग्रो केयर कंपनी बोली कि सुनो सर, आप जेल के अंदर not less than six months, कम से कम छह महीने रह के आए हो, आप तो एक साल से ज्यादा रह के आए हो, तो आप जिस दिन बाहर निकले दो हज़ार छब्बीस, वहाँ से अगले पाँच साल तक आप किसी भी कंपनी में DIRECTOR नहीं बन सकते। दो हज़ार इकतीस तक आप किसी भी कंपनी में DIRECTOR नहीं बन सकते। उसके बाद में आओगे तब आपकी टैलेंट वैलेंट देखकर, आपका इंटरव्यू लेकर हम डिसाइड कर लेंगे। तो इसका मतलब क्या निकला, हम पढ़ रहे हैं DIRECTOR की डिस्क्वालिफिकेशन। मैंने आपको बोला कोई भी पर्सन जो कंपनी के अंदर DIRECTOR है, कोई भी पर्सन जो कंपनी के अंदर DIRECTOR बनना चाहता है, अगर वो किसी भी ऑफेंस में जेल में कन्विक्ट हुआ for not less than six months, तो जिस दिन बाहर निकला उसके अगले पाँच साल तक वो किसी भी कंपनी में DIRECTOR नहीं बन सकता, अगले पाँच साल तक। स्टूडेंट ने एक बार मेरे से एक क्वेश्चन पूछ लिया, बोला सर आप बोल रहे हो कि जेल में अगर not less than six months रहा तो जिस दिन बाहर निकलेगा अगले पांच साल तक किसी भी कंपनी में DIRECTOR नहीं बन सकता। चलो ठीक है सर, अगर कोई पर्सन जेल में कन्विक्ट हुआ और वो लगातार सात साल जेल में रहा, कोई पर्सन जेल में कन्विक्ट हुआ और वो लगातार सात साल तक जेल में रहा, तो फिर उस केस में वो लाइफ टाइम अपनी पूरी जिंदगी किसी भी कंपनी में DIRECTOR नहीं बन सकता, ये लिखा हुआ है। स्टूडेंट बोलता है मेरे को यहां तक की बात पूरी तरीके से समझ में आती है, मेरे को यहां तक की बात पूरी तरीके से समझ में अब आ गई। क्लियर है ये चीज? तो एक बार हम रिवाइज करते हैं, एक बार हम रिवाइज करते हैं। मैंने आपको क्या बोला? मैंने आपको बोला अगर कोई पर्सन अनसाउंड माइंड है तो वो DIRECTOR नहीं बन सकता, अगर कोई पर्सन इंसॉल्वेंट है तो वो DIRECTOR डिस्क्वालीफाइड है, अगर कोई पर्सन किसी भी ऑफेंस में जेल में गया इंक्लूडिंग मोरल टर्पिट्यूड, ह्यूमैनिटी, मानवता के खिलाफ गया और लगातार छह महीने या उससे ज्यादा के लिए जेल में रह गया, not less than six months, तो जिस दिन बाहर निकलेगा उसके अगले पांच साल तक किसी भी कंपनी में DIRECTOR नहीं बन सकता। लेकिन अगर वो लगातार सात साल या उससे ज्यादा के लिए जेल में रह गया तो पूरे लाइफ टाइम किसी भी कंपनी में DIRECTOR नहीं बन सकता। स्टूडेंट बोलता है मेरे को यहां तक की बात पूरी तरीके से समझ में आ गई सर, कोई दिक्कत नहीं है। अब चलते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट डिस्क्वालिफिकेशन के ऊपर। नेक्स्ट ये बोल रहा है कि कोई पर्सन है जिसके अगेंस्ट में ऑर्डर आया है। किसने ऑर्डर दिया है सर? हो सकता है कोर्ट ने ऑर्डर दिया है, हो सकता है tribunal, NCLT, national company law ने ऑर्डर दिया। क्या ऑर्डर दिया? उसने बोला है कि फलाना पर्सन DIRECTOR बनने के लिए सही सूटेबल पर्सन नहीं है, इसको DIRECTOR की पोजीशन से हटाओ, तो फिर उस केस में वो डिस्क्वालीफाई हो जाएगा अगर कोर्ट या ट्राइब्यूनल का ऑर्डर उसके खिलाफ आया है। नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट पॉइंट आता है कि सर एक बात बताइए, अगर कोई भी पर्सन कंपनी का मेंबर बनता है, आपने ना सर जब हमें, हमने पहले पढ़ा हुआ है एक चीज, हमने ये पढ़ी है कि जब कोई भी कंपनी इनकॉर्पोरेट होती है, जब कोई भी कंपनी इनकॉर्पोरेट होती है तो ये जरूरी होता है, जब कोई भी कंपनी इनकॉर्पोरेट होती है तो ये जरूरी होता है सर कि उसके कम से कम मिनिमम मेंबर हो। अगर पब्लिक कंपनी है तो कम से कम सात मेंबर हो, प्राइवेट है तो कम से कम तीन मेंबर हो, ओपीसी है तो वन मेंबर हो। और वो जो मेंबर होते हैं उनका नाम कंपनी के मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन का जो लास्ट क्लॉज है, सब्सक्रिप्शन एसोसिएशन क्लॉज, उनके अंदर लिखा होता है। चलो ये तो हमें पता है, हमें ये पता है कि कोई भी कंपनी बनेगी तो उसके अंदर मिनिमम मेंबर होने कंपलसरी, पता है पता है पता है। पर सर एक बात बताओ, ये बात तो ठीक है कि कोई भी कंपनी है उसके अंदर मिनिमम मेंबर होना कंपलसरी है, ये बात तो हमको समझ में आ गई। पर सर हमने सुना है, पर सर हमने सुना है कि जो भी पर्सन कंपनी का मेंबर बनता है उसे कम से कम एक शेयर खरीदना कंपलसरी होता है। बिल्कुल सही बात है। तो सर वो शेयर फ्री में खरीदेगा या पैसे देकर? पैसे देकर खरीदेगा। भाई आज कोई कंपनी इनकॉर्पोरेट हो रही है, at the time of incorporation company के अंदर कुछ मेंबर्स का होना कंपलसरी होता है। वो जो कंपनी के अंदर मेंबर्स होते हैं at the time of incorporation, उनको कंपनी का कम से कम एक शेयर खरीदना कंपलसरी होता है, उससे ज्यादा खरीद लो कम से कम एक। वो शेयर फ्री में नहीं खरीदेंगे, उन शेयर्स का उन्हें पैसा देना पड़ता है। आ रही है मेरी बात यहां तक समझ में? उन शेयर्स का उनको पैसा देना पड़ता है। सेम उसी तरीके से, सेम उसी तरीके से सर कंपनी के अंदर अगर कोई पर्सन DIRECTOR की पोजीशन पे अपॉइंट होता है, अगर कोई भी पर्सन कंपनी के अंदर DIRECTOR की पोजीशन पे अपॉइंट होता है और वो कंपनी के शेयर परचेज करता है, तो वो फ्री में करेगा कि पैसा देगा? सर पैसा देगा। तो आप ये मान रहे हो कि कोई भी पर्सन अगर कंपनी के अंदर DIRECTOR की पोजीशन पे अपॉइंट होता है तो उसे पैसे का पेमेंट करना पड़ता है। जी हाँ। सपोज कीजिए, सपोज कीजिए कि एक पर्सन है जो कंपनी का DIRECTOR है और उसने कंपनी के कुछ शेयर्स खरीदे, कंपनी ने उससे मनी कॉल करी, पैसा कॉल किया शेयर्स का, और उस दिन से छह महीने निकल गए, उस DIRECTOR ने पैसे का पेमेंट नहीं किया, अभी तक उसके पास में अनपेड शेयर हैं, तो जिस दिन छह महीने एक्सपायर होंगे उस दिन वो डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। हमें कंपनी ये बोलती है कि हमें कोई ऐसा पर्सन DIRECTOR की पोजीशन पे चाहिए ही नहीं जो हमारी कंपनी के शेयर खरीदता है और पेमेंट नहीं करता, जबकि हम उससे पैसा कॉल कर सकें। तो अगर कोई भी पर्सन जो कंपनी के अंदर कंपनी के शेयर होल्ड करके बैठा हुआ है, कंपनी ने अगर उससे मनी कॉल करी है, उसने कंपनी का पैसा नहीं दिया, छह महीने निकल गए और छह महीने तक देता है तो कोई दिक्कत नहीं है, छह महीने निकल गए उसने कंपनी का पैसा नहीं दिया, तो छह महीने खत्म हो जाने के बाद वो डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। स्टूडेंट बोलता है मेरे को यहां तक की बात समझ में आ गई।
अभी तक जो डिस्क्वालिफिकेशन हमने पढ़ी वो पढ़ा अनसाउंड माइंड या इंसॉल्वेंट है, या फिर छह महीने उससे ज्यादा के लिए जेल में रहकर आ गया तो अगले पाँच साल तक DIRECTOR नहीं बन पाएगा, सात साल जेल में रह लिया तो ताउम्र DIRECTOR नहीं बन पाएगा। उसके बाद में कोर्ट या ट्राइब्यूनल ने अगर कोई ऑर्डर पास कर दिया तो फिर वो DIRECTOR की पोजीशन से डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। अगर उसने कंपनी के अंदर कोई शेयर होल्ड किया हुआ है, अगर उसने कंपनी के अंदर कोई शेयर होल्ड किया हुआ है और कंपनी उससे मनी कॉल कर चुकी है, छह महीने निकल गए लेकिन उसने पेमेंट नहीं किया तो वो डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। स्टूडेंट बोलता है मेरे को यहाँ तक की बात पूरी तरीके से बढ़िया तरीके से समझ में आ गई, अब हम चलते हैं हमारी नेक्स्ट डिस्क्वालिफिकेशन पे। अब चलते हैं नेक्स्ट डिस्क्वालिफिकेशन पे। देखिएगा प्यारे बच्चों, नेक्स्ट डिस्क्वालिफिकेशन के ऊपर चलते हैं। प्यारे बच्चों, DIRECTOR chapter के अंदर हम लोग एक टॉपिक पढ़ते हैं, वो टॉपिक है सेक्शन 188, बाद में पढ़ेंगे हम आगे चल के इसी चैप्टर DIRECTOR में। वो है related party transaction. Related party transaction, इसका मतलब क्या होता है, बड़े ध्यान से सुनिएगा। सपोज कीजिए एक कंपनी है रिलायंस, और सपोज कीजिए रिलायंस कंपनी के अंदर एम एस धोनी DIRECTOR है। सपोज कीजिए कि रिलायंस कंपनी एक मीटिंग कंडक्ट कर रही है। सपोज कीजिए रिलायंस कंपनी एक मीटिंग कंडक्ट कर रही है, जिस मीटिंग के अंदर वो ये डिस्कस करेगी कि उसे टाटा कंपनी के साथ में कॉन्ट्रैक्ट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, करे कि नहीं करे, ये डिसाइड करेगी। क्लियर है चीज? M S Dhoni, M S Dhoni Tata company से भी रिलेटेड है। कैसे? इन्होंने इस कंपनी के शेयर्स होल्ड करे हैं या किसी भी तरीके से इस कंपनी के अंदर इंटरेस्ट होल्ड किया हुआ है। क्लियर है? तो फिर क्या बोला जाएगा? Related party transaction. Related party कैसे है कि ये कंपनी का DIRECTOR इस कंपनी से रिलेटेड है, तो रिलेटेड पार्टी और ट्रांजैक्शन अगर कोई ट्रांजैक्शन, कल को सोचो, सपोज करो रिलायंस और टाटा के बीच में कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है कि टाटा रिलायंस को स्टील देगा और रिलायंस उस स्टील को अपनी मैन्युफैक्चरिंग में यूज में लेगी। सपोज करो रिलायंस ने अपनी तरफ से एम एस धोनी को भेजा कि जाओ बातचीत करो, और स्टील की प्राइस अच्छी सी सेट करवा लो और इतना स्टील लेकर आ जाओ। एम एस धोनी गए, वहां पर जितनी क्वांटिटी इनको चाहिए थी उसकी प्राइस टाटा ने बोली 10 लाख, लेकिन क्योंकि इनका इससे भी रिलेशन है, एम एस धोनी ने इनसे टाटा से बोला कि सुनो तुम माल तो मेरे को 10 लाख का ही दो, बिल बना दो 15 लाख का। उससे क्या होगा, मैं रिलायंस से 15 लाख ले लूंगा, उसमें से 10 लाख तुम्हें दे दूंगा क्योंकि वो तो तुमने मटेरियल दिया है, ग-, बाकी का बचा 5 लाख ढाई में रख लूंगा, ढाई तुम रख लेना। हो सकता है ऐसा। इसीलिए, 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 इसीलिए जब भी कोई पर्सन जो कि कंपनी के अंदर DIRECTOR है, क्या होता है जब, अ, हम सेक्शन 184 भी पढ़ेंगे एक बाद में, कंपनी एक्ट ये बोलता है, कंपनीज एक्ट, कि अगर कोई भी पर्सन किसी कंपनी का DIRECTOR है और वो कंपनी जिन जिन पार्टी से रिलेटेड है, टाटा से, महिंद्रा से, किसी से भी रिलेटेड है, अगर DIRECTOR भी उनमें से किसी कॉमन पार्टी से रिलेटेड है तो ये बात DIRECTOR को कंपनी को बता देनी चाहिए। DIRECTOR ये बात कंपनी को बता दे, कंपनी को पहले ही बोल दे, एम एस धोनी की जिम्मेदारी है वो रिलायंस कंपनी को बोल दे कि सुनो भैया रिलायंस, तुम कर रहे हो टाटा के साथ में कॉन्ट्रैक्ट, मैं बता दूं मैं टाटा से जुड़ा हुआ हूं, मैं ये नहीं बोल रहा हूं मैं फ्रॉड करूंगा, मैं बिल्कुल ये नहीं बोल रहा हूं, मैं एकदम काम ईमानदारी से करूंगा, लेकिन मेरा फर्ज है, कंपनीज एक्ट बोलता है मैंने ये बात तुम्हें पहले डिक्लेयर डिस्क्लोज कर दी। कल को अगर टाटा के साथ में कुछ कॉन्ट्रैक्ट करना है और किसी DIRECTOR को भेजना हो तो तुम्हें पता होना चाहिए कि मैं टाटा से रिलेटेड हूं। अब तुम मुझे भेजना चाहो भेजो, नहीं भेजना चाहो नहीं भेजो, कंपनी नहीं भेजती है बेसिकली। पर अगर कोई पर्सन एम एस धोनी किसी कंपनी का DIRECTOR है रिलायंस, और वो कंपनी किसी और पार्टियों से जुड़ी हुई है, अगर वो DIRECTOR भी उनमें से किसी पार्टी से जुड़ा हुआ है तो उस DIRECTOR की जिम्मेदारी है वो अपनी कंपनी को यह बात डिस्क्लोज कर दे कि आप फलानी पार्टी से जुड़े हुए हो, मैं भी उस पार्टी से जुड़ी हुई हूं, जुड़ा हुआ हूं। ये बात डिस्क्लोज करना कंपलसरी है, ये जिम्मेदारी है उस DIRECTOR की। अगर वो, अगर वो, अगर वो डिस्क्लोज नहीं करता, अगर वो पर्सन डिस्क्लोज नहीं करता, ये माना जाएगा कि उसके मन में पाप था, वो फ्रॉड करना चाह रहा था, इसलिए उसने नहीं बताया। और ये एक वैलिड ग्राउंड होगा उस DIRECTOR को डिस्क्वालीफाई करने के लिए, और वो अगले 5 साल तक दोबारा कंपनी में अपॉइंट नहीं हो पाए, किसी भी कंपनी में DIRECTOR की पोजीशन पे अपॉइंट नहीं हो पाएगा। स्टूडेंट बोलता है सुनो सुनो सुनो, आपने बोला अगर कोई पर्सन अनसाउंड माइंड है तो डिस्क्वालीफाइड है, इंसॉल्वेंट है तो डिस्क्वालीफाइड है, अगर वो 6 महीने या उससे ज्यादा के लिए जेल में कन्विक्ट रह गया तो जिस दिन बाहर निकला उसके अगले 5 साल तक DIRECTOR नहीं बन पाएगा। फिर आपने बोला अगर कोई पर्सन लगातार सात साल या उससे ज्यादा के लिए जेल में रह जाता है तो जिंदगी भर DIRECTOR नहीं बन पाएगा। उसके बाद में फिर आपने बोला कि अगर कोर्ट या ट्राइब्यूनल डिस्क्वालीफाई कर देता है तो वो पर्सन डिस्क्वालीफाइड में आ जाएगा। अगर कोई DIRECTOR कंपनी के अंदर शेयर होल्ड करता है, अपनी शेयर का पैसा कॉल कर चुकी है, वहां से छह महीने निकल चुके हैं, अभी तक DIRECTOR ने पैसा नहीं दिया तो डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। और अगर कोई पर्सन जो कि रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन के अंदर फॉल हो रहा है और उसने कंपनी को यह बात डिस्क्लोज नहीं करी तो भी वो डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। स्टूडेंट बोलता है मेरे को समझ में आता है। और इसके अलावा, इसके अलावा अगर कोई पर्सन जो DIRECTOR आइडेंटिफिकेशन नंबर होल्ड नहीं करता, मैं बता चुका हूं, मैं दोबारा बता रहा हूं, हालांकि डीआईएन के बारे में हम लोग बहुत डिटेल में पढ़ेंगे आगे इसी चैप्टर में। जब भी कोई पर्सन किसी भी कंपनी के अंदर DIRECTOR बनना चाहता है, जब भी कोई पर्सन किसी भी कंपनी के अंदर DIRECTOR बनना चाहता है तो जरूरी है कि जो भी पर्सन उस कंपनी के अंदर DIRECTOR बनना चाहता है, कोई भी पर्सन किसी कंपनी में DIRECTOR बनना चाहता है तो उसके पास में उसका डीआईएन होना चाहिए, DIRECTOR आइडेंटिफिकेशन नंबर। ये सेवन न्यूमेरिक डिजिट्स का होता है।
क्या?
इसके थ्रू उस बंदे की पूरी कहानी पता लग जाती है। ये एक ऐसा नंबर, ये यूनिक नंबर होता है, हर किसी के पास में उसका सेपरेट डीआईएन होता है जो भी बंदा DIRECTOR बनना चाहता है। ये जिंदगी में एक ही बार मिलता है, फिर आप उसे रिन्यू कराते रहो। ऐसा नहीं है कि अगर मैं किसी कंपनी में DIRECTOR हूं और मैं दूसरी कंपनी में भी DIRECTOR हूं तो मेरे पास इसके लिए अलग डीआईएन होगा, नहीं, ये मेरा डीआईएन है। मैंने बताया था आपको सेक्शन 165 के अंदर हम लोग पढ़ेंगे, नेक्स्ट टॉपिक हम लोग पढ़ने वाले हैं जो आएगा, कि एक बंदा एक टाइम पर मैक्सिमम 20 कंपनीज के अंदर DIRECTOR हो सकता है। इसका मतलब ये नहीं है कि उसके पास 20 डीआईएन होते हैं, नहीं, DIRECTOR आइडेंटिफिकेशन नंबर एक ऐसा यूनिक नंबर होता है जो कि हर उस पर्सन को लेना पड़ता है जो कि किसी कंपनी में DIRECTOR बनना चाहता है। अगर आपके पास में डीआईएन है तो ही आप कंपनी के अंदर DIRECTOR बन सकते हो, अदरवाइज नहीं बन सकते। ये सेवन न्यूमेरिक डिजिट्स का होता है, ये जिंदगी में एक ही बार इश्यू होता है, फिर आप इसे रिन्यू करा सकते हो। अगर डीआईएन नहीं है तो भी डिस्क्वालीफाइड। मैंने आपको बोला एक बंदा एक टाइम पर मैक्सिमम 20 कंपनीज में DIRECTOR हो सकता है, मैक्सिमम 20 कंपनियों में। अगर कोई पर्सन उससे ज्यादा में DIRECTOR बन रहा है, 165 के लिमिट के बियॉन्ड जा रहा है, तो फिर वो डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। इसके अलावा तो यहां तक आपको समझ में आई, अगर कोई बंदा अनसाउंड माइंड है, अगर कोई बंदा इंसॉल्वेंट है, अगर वो लगातार छह महीने या उससे ज्यादा के लिए जेल में रह गया तो जिस दिन बाहर निकला पांच साल तक DIRECTOR नहीं बन पाएगा, सात साल तक जेल में रह गया लाइफ टाइम नहीं बन पाएगा। कोर्ट या ट्राइब्यूनल के ऑर्डर से शेयर होल्ड करता है, कंपनी ने मनी कॉल करी बट उसने पेमेंट नहीं किया, छह महीने निकल गए तो डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन का डिस्क्लोजर नहीं दिया तो, डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। और उसके बाद में फिर मैंने नेक्स्ट आपको बताया DIRECTOR आइडेंटिफिकेशन नंबर नहीं है तो डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। सेक्शन 165 को अगर वो ब्रीच करता है तो डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। स्टूडेंट बोलता है मेरे को समझ में आ गया। इसके अलावा और भी कोई डिस्क्वालिफिकेशन है? हाँ और भी है, और भी। अगर कोई पर्सन, अगर कोई पर्सन ऐसी किसी कंपनी का DIRECTOR है जिसने लगातार पिछले तीन साल से, लगातार पिछले तीन साल से अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स या एनुअल रिटर्न टाइम पर फाइल नहीं करे, आ रही मेरी बात समझे, फाइल ही नहीं करे, ऐसी किसी कंपनी का वो DIRECTOR है जिसने लगातार पिछले तीन साल से फाइनेंशियल स्टेटमेंट से एनुअल रिटर्न फाइल नहीं करे। सोचो ना, आज एक कंपनी है जिसने पिछले तीन साल से फाइनेंशियल स्टेटमेंट से एनुअल रिटर्न फाइल नहीं करे और आप उसके DIRECTOR हो, क्या दूसरी कंपनी बोलेगी आप मेरे में DIRECTOR बन जाओ? वो बोलेगी इसको ही बर्बाद कर दिया, मेरे को भी बर्बाद कर दोगे, दूर रहो मुझसे, मैं बर्बाद नहीं होना चाहती। आ रही है मेरी बात यहां तक समझ में? इसके अलावा या फिर कोई पर्सन ऐसी किसी कंपनी का DIRECTOR है जिसके ऊपर पिछले एक साल से अमाउंट पड़ा हुआ है उधार, उसने डिपॉजिट लिए थे पब्लिक से, वापस नहीं किए, डिबेंचर मैच्योर हो गए, वापस नहीं किए, एक साल निकल गया, तो भी वो DIRECTOR डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। स्टूडेंट बोलता है मेरे को समझ में आ गया कि कौन कौन से सिचुएशन में पर्सन डिस्क्वालीफाई हो जाता है, ठीक है, मेरे को यहां तक पूरा समझ में आ गया, लेकिन मेरे को एक डाउट है। क्या डाउट है? बोला सपोज करो कि अगर कोई पर्सन है वो ऑलरेडी ऐसी किसी कंपनी का DIRECTOR है जिसने पिछले तीन साल से एनुअल अकाउंट्स, एनुअल रिटर्न या फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स फाइल नहीं करे, तो वो अगले पांच साल तक किसी भी कंपनी में DIRECTOR नहीं बन सकता। या कोई ऐसा पर्सन जो कंपनी के अंदर DIRECTOR है ऐसी कंपनी में जिसने पिछले एक साल से, अ, डिबेंचर डिपॉजिट्स का रीपेमेंट नहीं किया, तो वो अगले पांच साल तक DIRECTOR नहीं बन सकता। ये बात क्लियरली लिखी हुई है कि पांच साल तक नहीं बन सकता। दूसरा क्वेश्चन, ये जितनी भी डिस्क्वालिफिकेशन के प्रोविजन हमने पढ़े ये पब्लिक कंपनी के ऊपर एप्लीकेबल होते हैं कि प्राइवेट? ये दोनों पर एप्लीकेबल होते हैं। हालांकि प्राइवेट कंपनी को ये बोला जाता है कि आप अपने आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन में इनके अलावा और डिस्क्वालिफिकेशन ऐड कर सकते हो, पब्लिक नहीं कर सकती, क्योंकि पब्लिक कंपनी गवर्नमेंट के रूल्स से चलती है। प्राइवेट कंपनी को ये एक एक्स्ट्रा बेनिफिट दिया गया है कि ये डिस्क्वालिफिकेशन तो आपके DIRECTOR पे एप्लीकेबल है ही, इनके अलावा अगर और भी डिस्क्वालिफिकेशन आप ऐड करना चाहो कर सकते हो, अपने एओए में लिख दें। स्टूडेंट बोलता है सर मेरे को अभी तक डिस्क्वालिफिकेशन का पूरा पॉइंट बढ़िया से समझ में आ गया, पर सर मेरे को एक डाउट है। मैंने कहा क्या डाउट है? बोला सर सपोज करो ये हैं जॉनी लीवर। मैंने कहा ठीक है सर, जॉनी लीवर DIRECTOR हैं गोलमाल कंपनी लिमिटेड, गोलमाल कंपनी के DIRECTOR, ठीक है।
सर जॉनी लीवर को DIRECTOR की पोजीशन से डिस्क्वालीफाई कर दिया गया, क्यों कर दिया? सर तीन में से कोई भी एक रीजन है। कौन सा रीजन है सर? या तो रीजन है कि ये बोला गया कि आप छह महीने या उससे ज्यादा के लिए जेल में रहकर आए हो, या फिर सर ये बोला जा रहा है कि कोर्ट या ट्राइब्यूनल का ऑर्डर तुम्हारे खिलाफ में आया है, या फिर सर ये बोला जा रहा है कि तुमने रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन का डिस्क्लोजर नहीं दिया। इन तीन में से किसी भी वजह से जो जॉनी लीवर साहब हैं उनको डिस्क्वालीफाई करा गया है DIRECTOR की पोजीशन से। लेकिन जॉनी लीवर ये बोल रहे हैं कि ये डिस्क्वालिफिकेशन लीगल नहीं है, वैलिड नहीं है। अगर उनको डिस्क्वालीफाई इसलिए किया कि वो लगातार छह महीने उससे ज्यादा के लिए जेल में रहकर आए, तो वो बोल रहे हैं कि मेरे को गलत जेल हुई, मैंने अपराध क्राइम ऑफेंस किया ही नहीं था। अगर कोर्ट या ट्राइब्यूनल के ऑर्डर की वजह से डिस्क्वालीफाई हो रहे हैं तो वो बोल रहे हैं कोर्ट और या ट्राइब्यूनल का ऑर्डर गलत है। उन्हें रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन की वजह से डिस्क्वालीफाई किया गया तो वो बोल रहे हैं रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन था ही नहीं यार भैया, मैं था ही नहीं उससे रिलेटेड, मैं तो बाद में रिलेट हुआ, तो मैं पहले कहाँ डिस्क्लोज कर देता। बेसिकली बात यह है कि जॉनी लीवर गोलमाल कंपनी के DIRECTOR हैं, उनको इन तीन में से किसी भी एक वजह से डिस्क्वालीफाई किया जा रहा है और वो इससे खुश नहीं है। वो बोल रहे हैं मुझे गलत डिस्क्वालीफाई किया जा रहा है और मैं कंपनी और कंपनी मुझे गलत, गोलमाल कंपनी मुझे गलत निकाल रही है, गोलमाल कंपनी का ये जो डिसीजन है, ये जो ऑर्डर है मुझे डिस्क्वालीफाई करने का DIRECTOR की पोजीशन से, ये गलत है और मैं इस ऑर्डर के खिलाफ जाऊंगा। क्या वो जा सकते हैं? जा सकते हैं। अगर कोई भी पर्सन जो कि कंपनी में DIRECTOR है, उनको इन तीन में से किसी भी वजह से निकाला जा रहा है और वो बोल रहा है कि गलत है, मैं अपील लगाऊंगा, तो अपील लगा सकते हैं। जॉनी लीवर अपील लगाएंगे नेशनल कंपनी लॉ ट्राइब्यूनल को। किसको अपील लगाएंगे? नेशनल कंपनी लॉ ट्राइब्यूनल को। कितने दिन में अपील लगाएंगे? जिस दिन ऑर्डर आया उसके तीस दिन में। पंद्रह सितंबर को ऑर्डर आया था, यहां से तीस दिन, तो यहां से तीस दिन कितना हो जाता है? पंद्रह अक्टूबर। पंद्रह अक्टूबर तक जॉनी लीवर अपील लगा सकते हैं और उन्हीं तीस दिन के अंदर एनसीएलटी को ऑर्डर देना होता है। तो देखो आप यहां पर जॉनी लीवर को हटाने का ऑर्डर आया था पंद्रह सितंबर, इसके तीस दिन में जॉनी लीवर एप्लीकेशन लगा सकते हैं, मतलब पंद्रह अक्टूबर तक, और इन्हीं तीस दिन में एनसीएलटी को भी ऑर्डर देना होता है। अब आप ये बकवास क्वेश्चन मत करिएगा कि सर उसने तो पंद्रह अक्टूबर को शाम को छह बजे लगाई एप्लीकेशन, फिर उन्हीं तीस दिन में एनसीएलटी ऑर्डर कैसे देगा? इतना बेवकूफ नहीं होता है कोई, है ना।
जान अटक रही है उसके बेचारे की, नौकरी गई है। आपको लगता है वो ऐसा खेल खेलेगा? तो अगर कोई भी पर्सन जो कि कंपनी में DIRECTOR है उसको इन तीन में से किसी भी वजह से डिस्क्वालीफाई किया गया, बट वो खुश नहीं है, वो अपील लगा सकता है। नेशनल कंपनी लॉ ट्राइब्यूनल को अपील लगाएगा, एनसीएलटी को। जिस दिन ऑर्डर आया उसके 30 दिन में लगाएगा, उन्हीं 30 दिन के अंदर एनसीएलटी ऑर्डर देगा। जॉनी लीवर के पास में ऑर्डर आया एनसीएलटी का, लेकिन वो जॉनी लीवर के अगेंस्ट में आया। वो बोले नहीं, कंपनी ने आपको सही हटाया है, आप नहीं हो कंपनी में DIRECTOR। जॉनी लीवर बोल रहा है यार एनसीएलटी का ऑर्डर भी गलत है भाई, ये जो एनसीएलटी है ना इसका ऑर्डर भी गलत है, ये जो एनसीएलटी ने ऑर्डर दिया है इसका ऑर्डर भी गलत है। जॉनी लीवर जो है वो एनसीएलटी के ऑर्डर के अगेंस्ट में भी जाना जाता है, जा सकता है। किसको जाएगा? एनसीएलटी की appellate tribunal, NCLAT, NCLAT, national company law appellate tribunal, उसके पास में जाएगा। कितने दिन में जाएगा? कितने दिन में जाएगा? जिस दिन ऑर्डर आया एनसीएलटी का उसके 7 दिन में, अगले 7 दिन में। एनसीएलटी का ऑर्डर आया था 11 अक्टूबर, उसके 7 दिन 18 अक्टूबर तक जा सकता है। एनसीएलटी का जिस दिन ऑर्डर आया उसके अगले 7 दिन में अपील लगाई जा सकती है। एनसीएलटी का ऑर्डर आया 11 अक्टूबर, 7 दिन 18 अक्टूबर तक अपील लगाई जा सकती है। और वहां से एनसीएलएटी अगले 30 दिन में अपना ऑर्डर पास करेगा जो कि फाइनल होगा। तो इसने 18 अक्टूबर तक ये अपील लगा सकता था, एक्चुअली में अपील लगाई 15 अक्टूबर, यहां से 30 दिन में एनसीएलएटी ऑर्डर देगा। स्टूडेंट बोलता है मेरे को यहां तक की बात समझ में आ गई सर, मेरे को यहां तक की बात पूरी तरीके से, अच्छी तरीके से, क्लियर तरीके से समझ में आ चुकी है। इससे रिलेटेड प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, सेम वो है। स्टूडेंट बोलता है सर मेरे को यहां तक आपने सेक्शन 162 पढ़ाया, मेरे को पूरा समझ में आया, सेक्शन 163 पढ़ाया मेरे को पूरा समझ में आया, सेक्शन 164 डिस्क्वालिफिकेशन पढ़ाया मेरे को पूरा समझ में आया, अपील लगाने का प्रोसेस पूरा समझ में आ गया। बड़ा ही सिंपल प्रोसेस सर मेरे को आपने बोला, आपने बोला कि जिस दिन कंपनी का ऑर्डर आया उसके 30 दिन में अपील लगाओ, उसके 30 दिन में अपील लगाओ एनसीएलटी को, और एनसीएलटी भी उन्हीं 30 दिन में ऑर्डर देगा। उससे भी अगर हो गए अग्रिम तो 7 दिन में अपील लगाओ एनसीएलएटी को, और वहां से अगले 30 दिन में एनसीएलएटी ऑर्डर देगा। बड़ा ही सिंपल है सर, मेरे को समझ में आ गया, पर एक डाउट है सर, मेरे को डाउट है सर। मैंने कहा क्या डाउट? बोला सर जिस वक्त ये अपील वाला केस चल रहा है उस वक्त वो बंदा DIRECTOR की पोजीशन पे बना रहेगा नहीं, वो डिस्क्वालीफाइड रहेगा।
वो DIRECTOR नहीं रहेगा तब तक, क्योंकि कंपनी ने तो ऑर्डर दे ही दिया ना डिस्क्वालिफिकेशन का, वो तो अपील लगा रहा है। सर अगर अपील एट द एंड उसके अगेंस्ट में ही गई, हाँ तो फिर कोई मतलब ही नहीं है। अगर अपील का डिसीजन उसके फेवर में आ गया तो माना जाएगा वो DIRECTOR की पोजीशन से कभी डिस्क्वालीफाई नहीं हुआ था और इस टेन्योर का भी उसे पूरा रेमुनरेशन सैलरी मिलेगी। स्टूडेंट बोलता है मेरे को यहाँ तक की पूरी कहानी बड़े मजे से समझ में आती है सर, मेरे को एक परसेंट कोई दिक्कत नहीं, मेरे को पूरा सब कुछ एक एक चीज समझ में आ गई सर अच्छे से। मैंने सर सेक्शन 162 पढ़ लिया, आपने पढ़ाया 163, 164, ये सब पढ़ लिया और यहाँ तक मेरे को क्लियर हो चुका है। पर सर एक क्वेश्चन है मेरा। मैंने कहा क्या क्वेश्चन? बोला सर एक बत-, बात बताइए कि एक पर्सन एक टाइम पर मैक्सिमम कितनी कंपनीज के अंदर DIRECTOR हो सकता है? 20। एक वक्त पे एक बंदा मैक्सिमम 20 कंपनियों में DIRECTOR हो सकता है। उसमें से मैक्सिमम 10 पब्लिक हो सकती है या फिर ऐसी प्राइवेट जो पब्लिक की सब्सिडरी है वो इन 10 के अंदर इंक्लूडेड है, बाकी जो रिमेनिंग है वो प्योरली प्राइवेट कंपनी है। तो सर बेसिकली आप ये बोल रहे हो कि एक सेक्शन 165, 165 है जो ये बोलता है कि एक बंदा एक वक्त पे मैक्सिमम 20 कंपनियों में DIRECTOR हो सकता है, इससे ज्यादा नहीं, मैक्सिमम 20 कंपनीज के अंदर वो DIRECTOR हो सकता है। मेरे को समझ में आ गया। आप बोल रहे हो कि ये जो मैक्सिमम 20 कंपनीज है ना सर, इसमें से 10 पब्लिक कंपनीज या ऐसी प्राइवेट जो पब्लिक की सब्सिडरी है, होल्डिंग है, बाकी रिमेनिंग प्योरली प्राइवेट। तो बेसिकली सर मेरे को एक, एक, एक बात बताइए सर, सर मेरे को बेसिकली एक बात बताइए। एक है sir Chulbul Pandey, Chulbul Pandey, Chulbul Pandey sir already 9 public companies में DIRECTOR है।
और सात प्राइवेट कंपनीज में डायरेक्टर है। अब चुलबुल पांडे के पास में सर ऑफर आया है, ऑफर आया है, तीन ऑफर आए हैं उसके पास। एक ऑफर आया है ए कंपनी से जो बोल रही है कि मेरी जो पब्लिक कंपनी है ए, वो बोल रही है डायरेक्टर बन जाओ। दूसरा ऑफर आया बी कंपनी से, ये प्राइवेट कंपनी है जो कि एक पब्लिक की सब्सिडरी है, कि मेरी कंपनी में डायरेक्टर बन जाओ। और एक ऑफर आया सी जो कि प्योरली प्राइवेट है कि मेरी कंपनी में डायरेक्टर बन जाओ। सर किसका ऑफर एक्सेप्ट कर लेगा, कर सकता है चुलबुल पांडे और किसका नहीं? देखो एक बंदा एक टाइम पर मैक्सिमम ट्वेंटी कंपनीज में डायरेक्टर हो सकता है। अभी वो ऑलरेडी कितने में है, नौ प्लस सात, सोलह में डायरेक्टर है, चार में और बन सकता है, पर उसमें से टेन पब्लिक कंपनीज या ऐसी प्राइवेट जो पब्लिक की सब्सिडरी ऑलरेडी नौ में है। अब उसके पास एक तो पब्लिक कंपनी से ऑफर आया है और एक आया ऐसी प्राइवेट जो पब्लिक की सब्सिडरी, इन दोनों में से कोई उसे एक चूज करनी पड़ेगी, दोनों को नहीं कर सकता क्योंकि फिर वो दस से ज्यादा में हो जाएगा। और रही बात सी कि वो, वो आराम से कर लेगा क्योंकि अभी भी तीन है उसके पास में। स्टूडेंट बोलता है मेरे को ये पूरा यहाँ तक की कहानी समझ में आ गई, लेकिन मेरे को एक बात बताओ सर, मेरे को एक बात बताओ, अगर कोई पर्सन, अगर कोई पर्सन डॉर्मेंट कंपनी में डायरेक्टर है या सेक्शन एट कंपनी में डायरेक्टर है, क्या उसकी वो डायरेक्टरशिप इस ट्वेंटी में गिनी जाएगी? नहीं, नहीं गिनी जाएगी। एमसीक्यू क्वेश्चन आ सकता है इसके ऊपर, आपको याद रखना। लेकिन ये वाला जो एग्जम्पशन है ना वो तभी मिलेगा जब वो सेक्शन एट कंपनी या डॉर्मेंट कंपनी जो है उसने अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट से एनुअल रिटर्न फाइल करने में डिफॉल्ट नहीं करी हो। बोला सर समझ में आ गया, पर मेरे को अभी क्वेश्चन है कुछ। मैंने कहा क्या? बोला सर एक बंदा है, एग्जाम्पल के तौर पे सपोज कीजिए कि एक पर्सन है जिसका नाम है सुल्तान मिर्जा। सर वो सुल्तान मिर्जा नौ पब्लिक कंपनीज में डायरेक्टर है, आठ प्राइवेट कंपनीज में डायरेक्टर है, ठीक है। अब उसके पास में ऑफर आया है सर, पहला ऑफर आया है तीन पब्लिक कंपनी से डायरेक्टर बनो, दूसरा ऑफर आया है तीन प्राइवेट कंपनी से, प्योरली प्राइवेट है ये, कि डायरेक्टर बनो, और तीन सेक्शन एट कंपनी से कि डायरेक्टर बनो, और तीन डॉर्मेंट कंपनी से कि डायरेक्टर बनो। इसमें से कौन सा ऑफर वो एक्सेप्ट कर लेगा, कौन सा नहीं करेगा। देखो अभी वो ऑलरेडी कितनी कंपनियों में डायरेक्टर है, सत्रह में। एक बंदा एक टाइम पर मैक्सिमम ट्वेंटी कंपनीज में डायरेक्टर हो सकता है। क्या उन ट्वेंटी कंपनीज के अंदर सेक्शन एट काउंट होता है? नहीं होता। क्या डॉर्मेंट काउंट होता है? नहीं होता। तो इनमें तो आराम से बन जाएगा, छह की छह में बन जाएगा, तब भी वो सत्रह में ही माना जाएगा क्योंकि ये छह इन ट्वेंटी के लिमिट में काउंट नहीं होती। अब बात आती है यहां पर, तो वो ऑलरेडी नौ पब्लिक कंपनी में है, इन तीन में से वो कोई एक चूज कर ले तो इसका दस का कोटा पूरा हो जाएगा। और यहाँ वो ऑलरेडी तीन प्योरली प्राइवेट में है, इनमें से कोई दो चूज कर ले तो दस का कोटा पूरा हो जाएगा, वो टोटल बीस में हो जाएगा। बाकी वो सेक्शन एट और डॉर्मेंट कंपनी में बन सकता है क्योंकि वो ट्वेंटी के लिमिट में काउंट नहीं होते, बस उन्होंने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स और एनुअल रिटर्न टाइम पे फाइल किए। स्टूडेंट बोलता है सर मेरे को यहां तक की बात जो है वो पूरी तरीके से समझ में आ गई, पूरी तरीके से समझ में आ गई, लेकिन सर एक क्वेश्चन है मेरा, एक क्वेश्चन। मैंने कहा बोलो। बोला सर आप एक बात बताओ मेरे को, एक बात बताओ, एक कंपनी, एक बंदा, एक बंदा एक टाइम पर मैक्सिमम कितनी कंपनियों में डायरेक्टर हो सकता है? मैंने कहा ट्वेंटी में हो सकता है। एक बंदा एक टाइम पर मैक्सिमम ट्वेंटी कंपनीज में डायरेक्टर हो सकता है। सर उसमें से वो ऑल्टरनेट डायरेक्टरशिप कितनी होल्ड कर सकता है? ओनली वन। ये मैं पढ़ा चुका हूं, सेक्शन 161 सबसेक्शन 2, ओनली वन। तो ये आपको याद यहां पे रखनी है। तो बच्चों यहां तक आज की क्लास में हम लोगों ने सेक्शन 162 पढ़ लिया, सेक्शन 163 पढ़ लिया, सेक्शन 164 पढ़ लिया, सेक्शन 165 पढ़ लिया, एग्जाम्पल्स देख लिए हम लोगों ने। प्यारे बच्चों एक बार आप लोग यहां तक इसको रिवाइज करें अच्छे से, फिर बाकी का हम लोग अपनी नेक्स्ट क्लास के अंदर कंटिन्यू करते हैं। Till then thank you, take care मेरे प्यारे बच्चों।